प्यार पर पाबंदी। नमस्कार, मैं हूं नवजोत। शाम के पांच बज चुके हैं और आज का मुद्दा में हम बात करेंगे इसी पर, क्या प्यार पर पाबंदी लगा देना सही है या नहीं, और क्या प्यार पर पाबंदी लगाने से प्यार करने वाले प्यार करना बंद कर देते हैं या फिर उन्हें और ज्यादा बढ़ावा मिल जाता है। बहरहाल Valentine's Day के करीब आते ही धर्म के ठेकेदार इसके विरोध में उतरने लगते हैं। कई ऐसे संगठन हैं जिनका शायद आपने नाम भी नहीं सुना होगा, लेकिन अब वो अपना चेहरा चमकाने के लिए सक्रिय हो गए हैं। Valentine's Day करीब है और ऐसे में विरोध के स्वर सुनाई दे रहे हैं। कई धार्मिक संगठन तो इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन अब इसमें कुछ यूनिवर्सिटीज भी शामिल हो गई हैं। बनारस की हिंदू विश्वविद्यालय में भी Valentine's Day का विरोध हो रहा है। यहाँ वाइस चांसलर ने प्यार पर पाबंदी लगाने का फरमान जारी कर दिया है। इसके अलावा लखनऊ यूनिवर्सिटी में भी Valentine's Day मनाने पर पाबंदी लगाने का फरमान जारी कर दिया गया है। लेकिन सवाल सबसे बड़ा यही, जो कि आज हम चर्चा में भी उठाएंगे, कि प्यार पर पहरा सिर्फ धर्म के ठेकेदार नहीं बल्कि अब शिक्षा के रहनुमा भी लगा रहे हैं। तो क्या शिक्षा के मंदिर में युवाओं को डिक्टेट करना चाहिए या फिर हमें उन्हें एजुकेट करना चाहिए? क्या प्यार पर पाबंदी लगाकर प्यार करने वालों को रोका जा सकता है?
जब जब प्यार पे पहरा हुआ है, प्यार और भी गहरा गहरा।
प्यार, इश्क, मोहब्बत कुछ भी कहें, लेकिन एक आधे अक्षर के इस शब्द के मायने को पूरा करने के लिए सारी कायनात मिल जाती है। Valentine's Day यानी प्यार करने वालों का दिन और प्यार पर पहरा लगाने वालों का दिन।
दो प्यार करने वालों को जब जब दुनिया तड़पाएगी, मोहब्बत बढ़ती जाएगी।
बसंत के आते ही प्यार का मौसम जवां होने लगता है। प्यार का दिन मनाने के लिए युवा दिल धड़कने लगते हैं, लेकिन संस्कृति और सभ्यता की दुहाई देने वाले समाज के ठेकेदार इसे प्यार का दिन न समझकर पाश्चात्य संस्कृति का ढोंग मानते हुए इसका विरोध कर रहे हैं। राधा और मीरा के प्रेम को पढ़ाने वाले शिक्षण संस्थानों में इस बार विरोध की आवाजें बुलंद हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने इस बार प्यार पर पहरा लगाने का फरमान जारी कर दिया है। विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर ने साफ कर दिया है कि छात्रों को कॉलेज कैंपस में Valentine Day नहीं मनाने दिया जाएगा।
कोई Valentine Day ही नहीं, ऐसे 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 सारे कार्यक्रम जिनसे हमारे युवाओं में विकृति आए, अपसंस्कृति फैले, वो विद्यालयों, विश्वविद्यालयों और विद्यालयों में नहीं होने चाहिए। आखिर यहाँ होंगे तो फिर हम क्या क्या मुंह दिखाएंगे लोगों को?
ऐसा नहीं है कि प्यार पर पाबंदी लगाने की आवाज बनारस से उठी हो। लखनऊ यूनिवर्सिटी ने भी बाहर के छात्रों का विश्वविद्यालय में आने पर पाबंदी लगा दी है। समाज में ऐसे तमाम ठेकेदार हैं जो संस्कृति की दुहाई देकर प्यार का इजहार करना पाप मानते हैं। इसमें Bajrang Dal समेत कई संगठन शामिल हैं जो मानते हैं कि Valentine Day देश की संस्कृति के खिलाफ है।
विश्वविद्यालय एक एकेडमिक एटमॉस्फेयर वहाँ होता है और यहाँ पे लव और रोमांस हो जाता है, लेकिन लव और रोमांस का गाना आप परिसर में गाने लगे ऐसा तो सिर्फ फिल्मों में देखा जाता है और ये संभव नहीं। और हर चीज की गरिमा है और एक जगह है। आपको वैलेंटाइंस डे मनाना है तो शहर में और भी जगह है।
ये विदेश का है, हमारे देश का नहीं है। हमारे देश की संस्कृति नहीं है, हमारे देश की सभ्यता नहीं है। हमारे देश को तीतर बीतर करके भ्रष्ट करने के लिए, भारत को नाश करने के लिए ये Valentine Day मनाया जा रहा है।
भारत जिसके कण-कण में प्रेम बसा है, वो देश जिसने दुनिया को प्यार करना सिखाया, उसी देश में समाज में कुछ ऐसे ठेकेदार हैं जिन्हें लगता है कि प्यार का दिन मनाने से हमारी संस्कृति दूषित होती है। सवाल बड़ा ये है कि प्यार नफरत कैसे फैला सकता है, प्यार संस्कृति कैसे नष्ट कर सकता है, प्यार दिलों को दूर कैसे कर सकता है। वासुदेव त्रिपाठी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, ibn7।
अहम सवाल जो इसी मुद्दे से जुड़े हुए हैं। बड़ा सवाल ये कि Kya Shiksha Ke Mandir Me Pyaar Par Pehra ठीक है? सवाल ये भी कि पश्चिमी सभ्यता के नाम पर छात्रों पर अंकुश लगाना कितना जायज है? क्या यूनिवर्सिटी के छात्रों को डिक्टेट करना चाहिए या फिर उन्हें एजुकेट करना चाहिए? और क्या वैलेंटाइंस डे के बहाने विश्वविद्यालयों में सियासत होती है? अहम सवाल ये भी कि नैतिकता की सीमा क्या हो, ये कानून से तय होगा या फिर समाज के ठेकेदार इसको तय करेंगे? करेंगे इस पर चर्चा भी। तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी के पूर्व वाइस चांसलर दिनेश सिंह जी हमारे साथ हैं, लखनऊ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर एन के पांडेय हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसके अलावा स्टूडियो में दो खास मेहमान हैं, परिचय करा देती हूं। वीएचपी के प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी जी हमारे साथ हैं और ज्योतिषाचार्य वाई राखी हमारे साथ मौजूद हैं। दिनेश जी, सबसे पहले मैं आप ही के पास आना चाहूंगी। ये बताएं कि यूनिवर्सिटीज में अगर पहरा लगा दिया जाएगा प्यार पर, वैलेंटाइंस डे नहीं मनाना है, युवाओं को क्या हमें डिक्टेट करना चाहिए या फिर उन्हें एजुकेट करना चाहिए?
मैं देखिए कोई स्थानीय परिस्थिति तो जानता नहीं हूँ बनारस और लखनऊ की, तो मैं कह नहीं सकता कि किस संदर्भ में क्या वहां पर जारी हुआ है। लेकिन जहां तक मुझे मालूम है, जैसे मेरे अनुभव सीमित हैं अधिकांश रूप से दिल्ली विश्वविद्यालय के साथ, कोई ऐसा औपचारिक समारोह तो कभी होता नहीं है। और चूंकि यह एक आज़ाद देश है, अगर कोई आपस में परस्पर कुछ मना रहा है तो उसको आप रोकना भी चाहे तो नहीं रोक सकते।
हम्म।
तो एक तो यह पहलू हुआ, इसलिए फरमान का इस संदर्भ में क्या प्रभाव होगा मैं कह नहीं सकता। कोई भी विश्वविद्यालय जहां तक मैं जानता हूं कोई औपचारिक रूप से तो इसको मनाता नहीं है, न कोई संस्था मनाती जहां तक मुझे मालूम है।
जी। हाँ।
परंतु मैं इसको एक दूसरे परिप्रेक्ष्य में रखना चाहता हूं कि पहले तो हम लोग अंधविश्वास या बिना सोचे समझे किसी भी चीज की नकल न करें तो यह उचित होता है।
हम्म।
और पश्चिम से हर कोई चीज जो आती है वह अच्छी है, यह भी कोई जरूरी नहीं है।
हम्म।
लेकिन ये वैलेंटाइंस डे को भी अगर देखा जाए तो पाश्चात्य सभ्यता में सिर्फ ये एक युवा युवक यु, युवक युवा पीढ़ी के साथ ही जुड़ी हुई बात नहीं है उस तरह के प्रेम की। कोई लड़का अपने माँ को भी वैलेंटाइंस डे भेजता है, भाई को भेजते हैं, बहन को भेजते हैं, यह एक आपस का प्रेम है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और यह प्रेम एक आध्यात्मिक और ऊंचा प्रेम भी होता है।
हम्म हम्म।
आखिर यहाँ तो कबीर की परंपरा रही है जहां पर उन्होंने इश्क किया और अपने को एक महिला के रूप में रखा।
बिल्कुल। जी।
हमन है इश्क मस्ताना, और अपने को कहते हैं लाली मेरे लालन की जित देखो तितलाल।
हम्म।
तो जरा उस तर्क पे भी आ जाएं तो ये कोई बुरी चीज नहीं है, लेकिन बैलेंस करके रखना चाहिए।
बैलेंस करके रखना चाहिए। प्रोफेसर एन के पांडेय, आपसे जानना चाहूंगी, क्या बैन लगा देना ठीक है? औपचारिक रूप से सही कहा दिनेश जी ने कि औपचारिक रूप से कहीं भी मनाया नहीं जाता है, लेकिन क्योंकि यंगस्टर्स होते हैं, कॉलेज में सभी मिलते हैं और वो युवा जोश है, दोनों लड़के लड़कियों के किसी के दिल मिल गए और फिर उस दिन को वो खास प्यार के दिन के तौर पर मनाना चाहते हैं, जिसमें बहुत सारी तमाम चीजें होती हैं, वो मिलते हैं, कहीं चाय पियेंगे, बैठेंगे, इन सब चीजों पर पाबंदी लगाई गई। कायदे से ये बात, ये फरमान जारी हुआ, लेकिन क्या ये फरमान सही है या गलत है?
देखिए, पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि एक बार जब कोई भी, हमारा देश बड़ा अच्छा है इस बारे में कि किसी भी अच्छी चीज़ को ले लेता है।
हम्म।
वैलेंटाइंस डे के अच्छे पक्ष को पहले हम देख लें। पहला पहलू यह है कि भाई ठीक है, प्यार का प्रतीक है और भारत ने बहुत सारी चीज़ों को बाहर से भी लिया है, तो इसको आज की तारीख में सार्वजनिक में मान लेना चाहिए कि ये हमारे देश का एक सत्य है।
हम्म।
दूसरा पहलू है कि विश्वविद्यालय में ए, क्या हुआ है वास्तव में। असल में सही ढंग से इसको समझा नहीं गया है।
हम्म।
विश्वविद्यालय में किसी भी प्रकार का बैन न विचारों की अभिव्यक्ति पर है, न प्यार के अभिव्यक्ति पर है, न कभी रहा है न कभी रहेगा।
हम्म।
कोई भी इस तरह का बैन नहीं होता है, बैन नहीं किया गया है। हाँ, एक व्यवस्था होती है विश्वविद्यालय में।
हम्म।
अगर हम खुले रूप से इस चीज को वैलेंटाइंस डे पर प्यार का इजहार अगर हम विश्वविद्यालय में करने की अनुमति दे दें तो इसका गलत फायदा वो लोग उठाना शुरू कर देंगे जो लोग अवांछित हैं और समाज के गलत लोग हैं। तो हमें यह देखना होगा कि हम विश्वविद्यालय में एक व्यवस्था बनाए रखना चाहते हैं।
पर एन के पांडे जी, एन के पांडे जी, आपने कहा कि खुले तौर पर नहीं, इसमें इसमें मैं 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 एक सवाल करना, मैं ए, एक ऑब्जेक्शन है मुझे।
जी जी
खुले तौर पर तो कोई भी नहीं कहता, आप ये नहीं कहेंगे कि जाइए मैं वैलेंटाइंस डे मनाइए, ये तो कोई भी नहीं कहेगा और किसी को कहना भी नहीं चाहिए।
हाँ जी
और ये भी नहीं कहना चाहिए कि आप वैलेंटाइंस डे नहीं मनाएंगे। एक तरीके से जब आप फरमान जारी करते हैं, औपचारिक तौर पर अगर वाइस चांसलर ये अनाउंस करते हैं कि हमारे संस्कृति को प्रभावित करता है इसलिए ये दिन नहीं मनाना चाहिए, इसका मतलब तो उन्होंने औपचारिक तौर पर ऐलान कर दिया है कि भाई ये दिन हम नहीं मनाएंगे।
नहीं नहीं, देखिए दो बातें हैं इसमें। पहली बात है हमारी संस्कृति, तो एक संस्कृति कोई ठहराव की चीज नहीं है,
मैं
हम्म
इसमें परिवर्तन होता रहता है और हमारा कॉम्पोजिट कल्चर है, ये हमारे कल्चर का पार्ट बनता जा रहा है, ये स्वीकार पहले करना होगा।
जी।
दूसरा पक्ष, क्या हमने वाकई बैन किया है? दरअसल अगर हम पूरी तरह से खुली छूट अपने विश्वविद्यालय में दें, जहां का एटमॉस्फेयर एकेडमिक का ज्यादा होना चाहिए, तो वहां पर गलत लोग इसका फायदा उठाना शुरू कर दें और कल लड़कियों पर अगर कमेंट करना शुरू कर दें, उनके साथ कुछ जबरदस्ती इसी की आड़ में करना शुरू कर दें, तो फिर हमारा अहित होगा, उन्हीं बच्चों का अहित होगा। तो हम ये चाहते हैं कि बच्चे हमारे परिसर में सुरक्षित रहें।
हम्म।
तो सुरक्षित रखने के लिए विश्वविद्यालय एक अपनी व्यवस्था जारी करता है और यह उम्मीद करता है कि बच्चे उसमें उसको कोऑपरेट करेंगे ताकि उनकी अपनी सुरक्षा उसमें बनी रहे।
हम्म
हमारा पर्पस कोई बैन करना नहीं है, हमने कभी मना नहीं किया कि आप बाहर में इसका इजहार न करिए।
हम्म
हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि एक दिन की व्यवस्था में आप हमारा सहयोग करिए और इस तरह की चीजों को विश्वविद्यालय परिसर के अंदर न ऑब्जर्व करिए।
हम्म हम्म पर इसी को इसी को एन के पांडे जी, एन के पांडे जी, यहीं पर यह सवाल उठता है कि क्या यहां पर फरमान आप डिक्टेट कर रहे हैं बच्चों को, फरमान जारी करने से अच्छा ये नहीं कि आप उनको अच्छे से एजुकेट करें, उनको बताएं और फिर उसके बाद वो बच्चे खुद ही समझ जाएंगे, क्योंकि वो उम्र ऐसी होती है कि वहां पर जहां
जी जी, नहीं नहीं, देखिए देखिए
नवजोत जी,
पर
मैं इस बारे में कहना चाहता
नवजोत जी, वो
आपने डिक्टेट नहीं किया
हूं, जो
नवजोत जी पांडे जी, नवजोत जी, नवजोत जी पांडे जी एजुकेट ही
वहां पर वो उल्टे पड़ जाते हैं। विजय जी,
जी सुनिए, अब मेरी इस पर बात सुन लीजिए,
करने की बात कर रहे हैं कि हमने एजुकेट किया, तो एजुकेट
हाँ हाँ,
बात बात एक मिनट एक मिनट मुझे कह लेने दीजिए,
करने के बाद अगर उन बच्चों को बताया जाता है और नहीं मनाया जाता
आ रही हूँ पांडे जी,
मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, मेरी बात एक मिनट सुन लें।
तो वो कोई संकट तो है नहीं, वो एजुकेट करने की बात ही कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ अपनी बात रख लीजिए।
नहीं नहीं सुन लीजिए आप, आप मुझे लगता है किसी ने भी विश्वविद्यालय के उस ऑर्डर को पढ़ा नहीं है जो जारी किया गया है।
हाँ।
जारी किए गए ऑर्डर में एक सहयोग की ही अपेक्षा की गई है, ब्लैंकेट बैन नहीं किया गया।
हम्म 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 हम्म
यह जरूर कहा गया कि बाहरी तत्वों को न लाएं साथ में।
जी।
स्वाभाविक है यह विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों के लिए है जो इसके फर्स्ट स्टेक होल्डर हैं।
हम्म हम्म जी।
तो विद्यार्थियों को तो इस बात को खुद ही सुनिश्चित करना पड़ेगा कि बाहर के लोग आकर के विश्वविद्यालय का माहौल को खराब न करें।
हाँ। ठीक,
इससे हमारा एकेडमिक एटमॉस्फेयर, कल्चरल एटमॉस्फेयर हमारा बना रहेगा। हमारे विश्वविद्यालय का कल्चरल एटमॉस्फेयर बहुत ही उम्दा क्लास है, बहुत ही बढ़िया है।
हाँ,
हम उसे सिर्फ खराब होने से रोकना चाहते हैं।
ठीक है,
हम किसी के प्यार पर पाबंदी नहीं लगा रहे हैं। अरे प्यार तो हम लोगों के रूहानी चीज है हम लोगों के लिए, और हमारा जो अपना देश है, इसकी संस्कृति है, वो पूरी तरह से प्यार में डूबी हुई है।
चलिए ये बात ये बात आप समझ रहे हैं, ठीक है। राखी, मैं राखी को भी इंक्लूड कर लेती हूँ। जी पांडे जी, मैं राखी को भी इंक्लूड कर लेती हूँ। यही सवाल राखी मेरा आपसे भी, जिस तरीके से डिक्टेट कर दिया जाता है, अब ठीक है पांडे जी कह रहे हैं कि ऐसा नहीं हुआ है, हमने समझाने की कोशिश की है, उस फरमान को ठीक से पढ़ना चाहिए कि बाहर के लोग अंदर नहीं आने चाहिए, लेकिन ऐसा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में भी जहां पर बाकायदा वाइस चांसलर ये बात कह रहे हैं कि इस दिन को नहीं मनाना चाहिए।
श्योर।
इसके अलावा बहुत सारे धार्मिक संगठन है जिनके नुमाइंदों ने ये कहा है कि ये पाश्चात्य संस्कृति है, इसको हमें नहीं अपनाना चाहिए, इस दिन को नहीं मनाना चाहिए। कुछ ये भी कहते हैं मातृ पितृ दिन के तौर पर इसको मनाया जाए। ये क्या सही है या गलत है, या फिर एजुकेट करें स्टूडेंट्स को?
नवजोत जी, आपकी बात का जवाब दूं उससे पहले मैं आपसे जनरली एक क्वेश्चन पूछती हूँ। कॉलेज तो आप भी गई होंगी, ये कह रहे हैं कि ये Valentine Day 14 फरवरी को ना बनाया जाए, तो क्या प्यार सिर्फ कॉलेज में 14 तारीख को होता है? आपको, मुझको या इस पैनल पे बैठे बहुत सारे लोगों को ये बात पता होगी कि हर इंसान का पहला क्रश कॉलेज में ही होता है। पहली बार उसे प्यार कॉलेज में जाकर ही होता है, उसे समझ में आता है प्यार क्या है। प्यार की बात अगर कॉलेज या विश्वविद्यालय की बात की जाए तो इंसान जो है हर दिन Valentine Day बनाता है। वहां पर कॉलेज में एक दिन Valentine Day नहीं होता कि बाहर के लोग एक दिन ना आए, हर रोज वहां कोई ना कोई किसी को प्रपोज करता रहता है। कॉलेज को 14 फरवरी को ही Valentine Day बनाने में प्रॉब्लम है, जबकि मैं आपको बता दूं हर रोज आज भी मना होने के बावजूद कॉलेजेस में रैगिंग होती है, उसके लिए तो आपने कोई रूल नहीं बनाया, उसको रोकने की तो कोई बात नहीं की। क्या आपने माता पिता दिवस बनाने की बात करी? आप हर चीज का विरोध क्यों करते हैं? चलिए आप ये कहते थे जैसे आप Valentine Day बना रहे हैं वैसे विश्वविद्यालय में फैमिली डे बनाया जाएगा, please come with your family, ताकि कॉलेज को पता चले और लोगों को पता चले कि आपकी फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपके पेरेंट्स क्या करते हैं, फैमिली फैमिली से मिले। ऐसा तो आपने कुछ नहीं किया, क्योंकि आपको Valentine Day इसलिए बंद करना है क्योंकि वो पाश्चात्य संस्कृति है। लेकिन पाश्चात्य संस्कृति से तो बहुत सारी चीजें आई हैं जो इस वक्त आप अपने कॉलेज के अंदर ले रहे हैं। स्मार्ट क्लासेस क्यों लेते हैं आप? मत लीजिए, बच्चों को तख्ती पर बैठकर ही पढ़ाइए। Why we are going for a smart class? मेरे ख्याल से जमीन पर बैठ के पढ़ना चाहिए, तो ऐसा शास्त्रों में लिखा गया है कि पढ़ाई ज्यादा अच्छी होती है। हम क्यों टेबल कुर्सी पर बैठते हैं? क्यों आज जो है टीचर्स या प्रोफेसर इतने ज्यादा खूबसूरत बनकर या इतने ज्यादा अच्छे तरीके से बनकर बड़ी-बड़ी गाड़ियों में आते हैं, जबकि एक तरीके से देखा जाए प्रोफेसर या लेक्चरर को तो बहुत सिंपल होना चाहिए, धोती कुर्ते में होना चाहिए, क्या होते हैं वो?
ठीक है, हम्म।
तो आप भी पाश्चात्य संस्कृति को कहीं ना कहीं अपना रहे हैं।
एन के पांडे जी, क्या सिर्फ एक दिन ये फरमान जारी कर देना काफी होगा? क्योंकि राखी ने बिल्कुल सही ये बात कही कि चौदह तारीख को चले ठीक है, कोई नहीं लाएगा, लेकिन आगे पीछे अगर आ जाए तो?
हमने कब रोका है उन्हें? एक खास दिन का मतलब सिर्फ इतना है, उस दिन अवांछित तत्वों के, के ज्यादा एक्टिव होने के चांसेस रहते हैं, उसमें कुछ गलत होने के चांसेस रहते हैं, कुछ लोग गलत तरीके से अप्रोच कर सकते हैं, कुछ फोर्स कर सकते हैं, उसका गलत फायदा उठा सकते हैं।
पर ये तो तिवारी, ये तो फिर पांडे जी किसी भी दिन हो सकता है,
एक दिन का महज इतना महत्व है।
कई सालों से हो रहा था, अभी कैसे याद आया आपको?
ये तो किसी भी दिन हो सकता है।
कई वैलेंटाइन गुजर गए, कई Valentine Day गुजर गए, और 14 फरवरी होते ही आपको 10 फरवरी को ये बात याद आती है, तो आपको ये चीजें पहले करनी चाहिए ना।
तो हम तो उसे, हम बिल्कुल सही बात है। और, और पिछले कम से कम, कम से कम
हम लोग बिल्कुल हैंड टू माउथ काम क्यों करते हैं? जब बच्चे गिफ्ट खरीद चुके हैं, पूरे साल पैसे जोड़ चुके हैं, ऑलमोस्ट चीजें हो चुकी हैं।
नहीं तो आपको ऐसे ये आप कैसे समझ रही हैं कि बाकी समय हम इन चीजों पर चेक नहीं करते हैं?
सर, हम जितना बच्चों को रोकते हैं जिस चीज को करने के लिए, बच्चे उतना ही ज्यादा वो चीजें करते हैं। और कॉलेज में Valentine Day वाले दिन रहता कौन है?
मैंने पहले ही कहा हम लोग रोक नहीं रहे हैं,
कोई भी नहीं रहता।
कोई कॉलेज आना ही नहीं चाहता उस दिन।
हम लोग कोई नहीं रोक रहे हैं, हम लोग एजुकेट कर रहे हैं, कोई बैन नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखिए।
लोग कॉलेज के बाहर एक दूसरे को मिलते हैं। I mean केवल चौदह तारीख को रोकना कोई लॉजिक नहीं है। फिर चिल्ड्रंस डे क्यों बनाते हैं हम? उसे भी मना करना चाहिए हमें। हम क्यों नहीं बोलते कि बच्चों का दिवस है? चिल्ड्रंस डे के नाम से क्यों मनाया जाता है चौदह नवंबर? वो भी पाश्चात्य संस्कृति है, उसे भी हमें रोकना चाहिए, उसके भी अगेंस्ट हमें जाना चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए, मैंने
उसमें हम सोचते हैं कि हम बच्चों को एक ही दिन प्यार दे दें, पेरेंट्स वैसे टाइम देना दें।
दिनेश जी, दिनेश जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी, क्या दिल्ली यूनिवर्सिटी में कभी ऐसा फरमान जारी करने की जरूरत आई आपके लिए जब आप वाइस चांसलर थे?
नहीं नहीं, शायद आपने शायद आपने ध्यान से नहीं सुना कि मैंने कहा कि हमारे अपनी संस्कृति में यह शामिल हो चुका है।
क्या कभी ऐसा फरमान जारी हुआ?
नहीं नहीं,
मैं मैं एक जनरल
ऐसा ऐसा कभी
एन के पांडे जी लौटती हूँ
मैंने
नहीं हुआ। हमें मैं जरा अपनी बात संक्षिप्त रूप में रख रहा हूं,
सर दस दिन, दस फरवरी को इस चीज को रोकना कोई लॉजिक नहीं है।
जी दिनेश जी।
मैं संक्षिप्त रूप में रख रहा हूं, दो ही बात कहूंगा। एक दोहरा देता हूं फिर से कि देखिए, हम उस संदर्भ में समझें कि वैलेंटाइंस डे है, पाश्चात्य सभ्यता में भी सिर्फ ये लड़कों लड़कियों के बीच में जो रोमांस होता है उसके संदर्भ में नहीं है, वो बहुत बड़ी चीज है। उसमें अपने बड़ों के साथ भी जो प्रेम जताते हैं वो भी आता है, लोग कार्ड्स भेजते हैं। तो अगर अपनाना है, सोचना है तो उसको गहराई में समझ के ग्रहण करें। दूसरी चीज, जो गांधी जी ने एक बात कही थी कि मैं अपने घर के खिड़की दरवाजे बाकी कई सभ्यता और कल्चर के इन्फ्लुएंस के लिए खोल देता हूं और उनको बहने दो मेरे घर में, परंतु मैं अपने को उनके साथ उड़ान भर के उड़ नहीं जाऊंगा कहीं, मैं स्थिर रहूंगा, यहीं जमा रहूंगा। तो हमें अपने ऊपर भी थोड़ा भरोसा रखना चाहिए कि हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति इतनी हल्की नहीं है, और अगर उसमें कोई अच्छी चीज आ रही है तो क्या बुरा है, ऐसा भी हमें सोचना चाहिए।
ठीक है जी। जी विजय शंकर जी, ये बिल्कुल सही है, लेकिन
हमारी परंपरा भी ऐसी रही है प्रेम भाव का।
बिल्कुल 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 सही, बिल्कुल सही।
आप भी जानते हैं कि धार्मिक संगठन किस तरीके से बैन लगाने की बात करते हैं। वैलेंटाइंस डे आते ही उससे पहले तमाम तरह के फरमान चल जाते हैं। आपने हमारे पैकेज में भी देखा होगा कि ये पाश्चात्य संस्कृति है, इसको अपनाना नहीं चाहिए।
ये अनुचित है, इस तरह नहीं करना चाहिए।
क्यों होता है ऐसा?
नहीं,
देखो, ज्ञान चारों तरफ से आता है और चारों तरफ से लेना चाहिए, और ये सबके मानस भी होता है।
ये इत, इत, इतना ध्यान न दें, इन चीजों को इतना ध्यान न दें।
लेकिन इस ज्ञान के साथ में अज्ञान भी आता है। लेकिन कई बार ये जो कोमल मन है, वास्तव में ये जो टीनेजर है और जो इस प्रकार की उम्र है, इसके लिए सारी बात होती है कि ये कोमल मन होते हैं, वो ज्ञान के साथ अज्ञान।
दिनेश जी ने तो एक्सप्लेन किया ना, विजय शंकर जी ने देखिए उन्होंने कितने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि गांधी जी का एग्जांपल दिया, खिड़कियां दरवाजे खुले रखिए, मैं उड़ नहीं जाऊंगा, हमें अपने आप अपने ऊपर कंट्रोल रखना चाहिए।
एक बात बता रहे हैं, ज्ञान के साथ मैं मैं वही बता रहा हूँ, वही बता रहा हूँ। मैं आपको भी इससे भी अच्छा उदाहरण दूंगा, मैं नवजोत जी इससे भी अच्छा उदाहरण दूंगा कि ये इस परिस्थिति में कई बार आप एजुकेशन की और डिक्टे, डिक्टेट करने की बात कहते हैं। घर में हमारा बच्चा होता है, बच्चों को इतना प्यार करते हैं कि अपने प्राण से ज़्यादा प्यार करते हैं, लेकिन जब कभी लगता है कि कुछ दाएं बाएं जा रहा है तो उसको हम थोड़ा डिक्टेट भी करते हैं, प्यार से भी समझाते हैं, डिक्टेट भी करते हैं।
कॉलेज तक जाता जाता बच्चा बहुत समझदार हो जाता है।
तो तो नहीं, कितना भी समझदार हो जाता है, कहते हैं समझदारी बहुत धीरे धीरे आती है।
हम्म
तो लोग जो हमारे माँ बाप, जो हमारे वरिष्ठ लोग इस प्रकार की बात करते हैं और समझाते हैं, तो मुझे लगता है कि इसको गलत संदर्भ में नहीं देखना चाहिए।
वरिष्ठ लोग चौदह तारीख को ही क्यों समझाते हैं?
अभी राखी जी कुछ चर्चा कर रही थी, राखी जी कुछ चर्चा कर रही थी, तो मुझे लगता है कि इसको, इस मानस को भी बदलने की जरूरत है। हमारे समाज में देखो, हम तो, हमारा देश तो प्रेम का पुजारी रहा है, हमारे देश में कृष्ण की प्रेम मशहूर है, हमारे मीरा का प्रेम मशहूर है, तो हम तो प्रेम के प्रेम के
ये आप बातें बहुत अच्छी कर लेते हैं, बहुत अच्छी बातें हैं, सब लोग मानते हैं इस बात को।
अगर प्रेम के पुजारी है तो प्यारे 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 बच्चों को भी प्रेम करने दीजिए ना सर।
पुजारी वाले देश के हैं। तो नहीं, लेकिन लेकिन राखी लेकिन राखी जी, लेकिन एक मिनट, राखी जी, मैं आपके तो राखी जी राखी जी, नहीं नहीं, राखी जी, नहीं नहीं, राखी जी, नहीं, मैं, नहीं नहीं, आप इतनी देर बोली, मैं बोला नहीं,
ये बताइए मुझे कि एक उम्र होती है सर, आपने कहा कि हम बच्चे को डांटते हैं, एक बच्चा सर आप मेरी आपकी पहली बात का जवाब दे दूं, एक बच्चे को एक माँ डांटती है उसकी एक उम्र होती है, कॉलेज में उसकी गर्लफ्रेंड उसे डांटती है तो उसको उसकी बात समझ में आती है, एक उम्र के बाद रिश्ते बदलने लगते हैं, फिर माँ से ज्यादा फ्रेंड्स की जरूरत होती है।
आप मेरी बात पहले सुन लीजिए। देखो नवजोत जी, मैं फिर बोलने की जुग नहीं दूंगा, आप समझ लीजिए, आप मैं बोलने बिल्कुल नहीं दूंगा अगर मेरे बीच तो, टोका जाएगा तो।
बोलिए बोलिए,
मैं आपके बीच में नहीं टोक रही हूँ, आपकी बात का जवाब दे रही हूँ।
नहीं नहीं, मैं मैं बात कर रहा हूं, मेरे बीच टोक रही हैं आप, मैं
बात रखिए अपनी। आप दोनों
आपने मैं
आप बोलती रही, मैं चुपचाप बैठा रहा।
साथ बैठे, आप दोनों बैठे हैं।
आपने मेरा नाम लिया इसलिए मैं आपकी बात का जवाब दे रही हूँ।
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं आपके संदर्भ दे रहा था, आप मेरी बात में बात बात कर सकती हैं। तो मैं जो कह रहा था कि इस देश में जो प्रेम की बात है, प्रेम को टोका जा रहा है, प्रेम को बिगाड़ा जा रहा है, प्रेम वाले लोगों को मारा जा रहा है। हम फूहड़ता जो है देश में, फूहड़ता का विरोध कर रहे हैं, हम प्रेम का विरोध नहीं कर रहे हैं।
क्या क्या इतिहास में जाए विजय शंकर जी, क्या प्रेम को लेकर कभी इस तरह की मारधाड़ नहीं हुई?
प्रे, प्रेम प्रेम नवजोत जी, ये ये भारत, हाँ मैं बता रहा हूं, ये भारत जो है, भारत की जो संस्कृति है, भारत का जो समाज है, एक दिन में तैयार नहीं हुआ है। लाखों वर्ष में ये जो तैयार समाज है, उसने प्रेम क्या होता है ये हमारे सामने रखा है।
तो क्या एक दिन में बिगड़ जाएगा? चौदह तारीख को मिलने से क्या बिगड़ जाएगी संस्कृति हमारी?
हमारे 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 महापुरुषों ने बताया कि प्रेम क्या होता है, कैसे उसको शालीनता के साथ रखते हैं, उसको फुहड़ता फुहड़ फुहड़
मेरे तो समझ में नहीं आती कोई चीज जब पनप जाती है तब हम उसे क्यों रोकते हैं?
नहीं,
जब ये चीज पनप
फुहड़ता के साथ, फुहड़ता के
देखिए, प्रेम
रही थी तब कहाँ थे सारे के सारे यूनिवर्सिटी और धर्म के रक्षक, तब क्यों नहीं रोका गया?
साथ किसी भी फुहड़ता फुहड़ता के साथ इस प्रकार के विचार, इस प्रकार के विचार
अब दुनिया बना रही है, लोग पेरेंट्स को Valentine Day
प्रेम
बिल्कुल स्वीकार नहीं है, उनका विरोध होगा और विरोध विरोध करेंगे, लेकिन हम लेकिन हम शालीनता के प्रेम पर नहीं करेंगे।
गिफ्ट दे रहे हैं, लोग बॉस को Valentine Day गिफ्ट दे रहे हैं, लोग पड़ोसी को Valentine Day गिफ्ट दे रहे हैं। अब आप इसे रोकना चाह रहे हो? जब ये फूल खिल रहा था तब रोकना चाहिए था ना, आज से दस साल पहले रोकना चाहिए था।
बिल्कुल किसी
आज तो Valentine Day दिवाली और होली की तरह हो गया है,
दिनेश जी, दिनेश जी,
लेकिन टिप्पणी टिप्पणी के लिए केवल टिप्पणी नहीं, टिप्पणी के लिए केवल
इसे रोकना असंभव है, इसे रोकना असंभव है।
ठीक है, दिनेश जी, दिनेश जी,
टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, आप यथार्थ की बात करिए।
और अरे यह भी ध्यान दें, अगर आप एक एक क्षण के लिए मेरी बात सुन लें तो देखिए, प्रेम अगर सच्चा है तो वह भी एक उठ के आध्यात्मिक हो जाता है और उसके लिए कुछ प्रयोग करता है एक युवक, तो उसको इस तरह से दबाना भी बहुत, मुझे नहीं लगता है समझ की बात है।
दिनेश जी,
और हमारी परंपरा में भी शीरीन, फरहाद, हीर, रांझा, ये सब तो कहानियां रही हैं जिसको समाज ने स्वीकारा है। ऐसा लेकर उसके ऊपर हम न चढ़ बैठे कि यह कोई राक्षस है। थोड़ा बैलेंस रखना बहुत जरूरी है, आवश्यक है हमारे लिए, इसको ध्यान दें।
दिनेश जी, मैं एक और सवाल आपसे करना चाहूंगी, क्योंकि विजय शंकर जी भी यही कहते हैं और तमाम जो धर्म के ठेकेदार हैं वो अक्सर यही बात उनके मुंह से एक शब्द निकलता है कि अब संस्कृति इससे फैलती है, हमारी संस्कृति को नुकसान पहुंचता है। आप ये बताएं इससे क्या नुकसान पहुंचता है, कहाँ क्या प्रेम संस्कृति को नष्ट कर सकता है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, अगर आप गालिब की पोएट्री ले लीजिए तो गालिब के पोएट्री में एक स्तर पे देखिए तो इस तरह का इश्क की बात है, लेकिन उसके पीछे जो गहराई है उसको देखिए तो आध्यात्मिक है और वो प्रेम के अनुभवों से अपने को फिर ऊपर उठा लेते हैं।
हम्म हम्म
मैंने सबकी कविता में यह देखा है, सिर्फ गालिब की नहीं, हर तरह मैं देखता हूं। तो ऐसी चीजों को दबाना तो अनुचित होगा और समाज को हानिकारक होगा।
बिल्कुल।
समाज अपने में स्थिर बना रहे और रास्ता धीरे-धीरे निकलेगा। इनको लेकर इतनी भारी प्रतिक्रिया मेरे समझ से उचित नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी खास मेहमानों का यहाँ पर जुड़ने के लिए। प्रेम सभी को जोड़ता है, तोड़ता नहीं, इस बात को समझने की जरूरत है और डिक्टेट करने की नहीं, स्टूडेंट्स को एजुकेट करने की जरूरत है।